हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? होप कि आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम लोग अपने Indian Contract act के चैप्टर नंबर सिक्स को पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है लीगैलिटी ऑफ ऑब्जेक्ट। दोस्तों ये चैप्टर का क्या मतलब है, आपके एग्जाम में इससे भी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। अब दोस्तों Indian Contract act आपको बहुत सारे चैप्टर्स के अंदर डिवाइड किया गया है, ठीक है जी, जिसमें आपके डिफरेंट डिफरेंट चैप्टर्स दोस्तों हैं, जिसके डिफरेंट डिफरेंट चैप्टर से डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर ध्यान देना कि लीगैलिटी ऑफ ऑब्जेक्ट इसका क्या मतलब होता है, कि जो भी आप कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो, जो भी आप क्या कर रहे हो, कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो, वो लीगल यानी कि कानूनी है कि नहीं, वो कानूनी है कि नहीं, इसी को बोलते हैं लीगैलिटी ऑफ ऑब्जेक्ट, यानी कि जिस भी पर्पज से कॉन्ट्रैक्ट किया जाए वो कानूनी है कि नहीं। और कॉन्ट्रैक्ट मस्ट बी लॉफुल, यानी कि जो भी कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए वो लॉफुल होना चाहिए, एंड जो उसका ऑब्जेक्ट होना चाहिए यानी कि जो उसका उद्देश्य होना चाहिए, अदरवाइज वो क्या माना जाएगा, वॉइड माना जाएगा, ठीक है जी। एंड अनइनफोर्सेबल, कोर्ट उसको मानेगा नहीं, ठीक है भैया। यानी कि जब भी कोई कॉन्ट्रैक्ट करना होगा अपने को, ध्यान रखना होगा कि वो इनफोर्सेबल हो, कोर्ट की नज़र में मान्य हो। It is necessary that both consideration, यानी कि जो भी कॉन्ट्रैक्ट के बदले में कंसिडरेशन समथिंग इन रिटर्न है वो भी लॉफुल होना चाहिए, कानूनी होना चाहिए, और ऑब्जेक्ट भी कानूनी होना चाहिए, लॉफुल होना, ठीक है। तो अब दोस्तों ये तो समझ में आ गया कि जब भी कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो कॉन्ट्रैक्ट करने का जो कंसिडरेशन होता है एंड जो ऑब्जेक्ट होता है दोनों ही दोनों लॉफुल यानी कि कानून के नज़र में सही होना, ठीक है जी। तो कंसिडरेशन एंड ऑब्जेक्ट दो डिफरेंट चीज़ें होती हैं, ठीक है जी, दोनों का मतलब अलग होता है। ऑब्जेक्ट का मतलब होता है पर्पस, ऑब्जेक्ट का मतलब क्या होता है यहाँ पे, पर्पस होता है, ठीक है जी। एंड कंसिडरेशन का मतलब होता है कि जो भी कॉन्ट्रैक्ट के बदले में प्राइस या फिर जो भी चीज़ें अदली बदली जाएंगी, जो भी रिटर्न किया जाएगा, वो बात होती है, ठीक है जी। इन सम केसेस कभी कभी होता है क्या है कि ऑब्जेक्ट जो होता है वो लॉफुल होता है बट कंसिडरेशन अनलॉफुल होता है। कभी कभी कंसिडरेशन लॉफुल होता है और ऑब्जेक्ट क्या होता है, अनलॉफुल होता है। तो ऐसी सिचुएशन भी आ सकती है। एग्जाम्पल, ए ने बोला कि वो पे करेगा बी को पाँच सौ रुपये, इफ बी मर्डर सी, अगर वो बी क्या करेगा, सी का मर्डर कर देगा, मतलब कि ए बोल रहा है कि वो बी को पाँच सौ रुपये देगा इफ बी मर्डर सी। यहाँ पे object of the contract is murder, यानी कि जो ऑब्जेक्ट है वो तो मर्डर है, यानी कि वो गैर कानूनी है, लेकिन जो कंसिडरेशन है पाँच सौ प्रॉमिस करने का जो वादा किया गया है वो क्या है, लीगल है। यानी कि ऑब्जेक्ट हो सकता है कि आपका गैर कानूनी हो बट कंसिडरेशन हो सकता है कि लीगल हो। कभी कभी कंसिडरेशन हो सकता है गैर कानूनी हो बट ऑब्जेक्ट क्या हो सकता है, लीगल हो सकता है। अब यहाँ पे a promise is murder which is illegal but consideration आपका क्या है, and object both must be legal, यानी कि दोनों ऑब्जेक्ट हो चाहे कंसिडरेशन हो, दोनों कानूनी होना चाहिए। अब दोस्तों बताया है कि व्हेन, कब कब कंसिडरेशन एंड ऑब्जेक्ट जो होता है वो अनलॉफुल होता है, यानी कि गैर कानूनी होता है। तो दोस्तों आपको एग्जाम में पूछेगा।
कि कब कब आपका कंसिडरेशन यानी कि जो भी कॉन्ट्रैक्ट के बदले में आप ये नहीं या फिर देने वाले हो या फिर जो आपका ऑब्जेक्ट है वो अनलॉफुल होगा। तो पहला है it is forbidden by law, यानी कि where the object contract is forbidden by law, यानी कि पहले से बता दिया गया। एग्जाम्पल देखो, एग्जाम्पल अगर कानून में कोई चीज़ मना की गई है, अगर वो काम करते हो तो वो सिंपल सी बात है भैया, वो क्या है, वॉइड है, और उसको ये पनिशमेंट भी आपको दी जाएगी। यानी कि जिस कानून, जिसमें से पहले से कानून में सज़ा बताई गई है कि अगर आप ये करोगे तो आपको इतनी सज़ा दी जाएगी। Example A and B agree to deal in smuggled goods, दोनों ने सोचा कि स्मगल का गुड्स डील करेंगे। इट, अब कानून में स्मगलिंग क्या है, गैर कानूनी है, तो ये कॉन्ट्रैक्ट क्या हो गया, वॉइड हो गया। यानी कि अगर पहले से कानून ने बता दिया है कि ये काम करोगे तो भैया वो गैर कानूनी है, तो आपका ऑब्जेक्ट, अब स्मगलिंग क्या है, गैर कानूनी है, सिंपल सी बात है, ये हो गया आपका। फिर if it is such nature that it is permitted it would defeat the provision of any other law, यानी कि आप ऐसा कोई काम कर रहे हो जिस काम को करने से कोई दूसरे कानून के अंदर चीज़ें चेंज हो जाएंगी या टूट जाएंगी, ठीक है जी, समझो बात को। तो the object of agreement may be not directly forbidden but indirectly it may defeat object of the other law, यानी कि किसी दूसरे कानून में कोई दिक्कत आ रही है। समझाते हैं आपको कि A fail to pay his land revenue, यानी कि ए ने अपना ज़मीन का जो किराया होता है वो देना भूल गया, सरकार को लैंड का टैक्स देना भूल गया, ठीक है जी, पे मतलब नहीं दे पाया। Therefore his estate was sold arrears of revenue, यानी कि उसका जो प्रॉपर्टी उसको बेच दिया जाएगा क्योंकि उसने किराया नहीं भरा by the government. By the law defaulter is prohibited from purchasing the land again. अब क्या हो गया, डिफॉल्टर जिसने डिफॉल्ट किया था अब वो दोबारा लैंड नहीं खरीद पाएगा, ठीक है जी। A ask B to purchase the estate, A ने बोला बी को कि भैया ज़मीन परचेज करो, लेटर उसको क्या कर दो, उसके नाम पे ट्रांसफर कर दो, and same at which same price. अब देखो जी समझो, एक कानून के अंदर उसको क्या किया गया, ए ने क्या बोलते हैं अपना वो ज़मीन का रेवेन्यू यानी कि टैक्स नहीं दे पाया गवर्नमेंट को, तो गवर्नमेंट ने बोल दिया कि अब से आप कोई भी ज़मीन नहीं खरीद सकते हो, आप कोई ज़मीन खरीद नहीं सकते हो। ए के ऊपर बैन लगा दिया। ए ने क्या किया, बी को बोला कि तुम एक ज़मीन खरीदो, इसने ज़मीन खरीदी और फिर बाद में ए ने बोला कि ये ज़मीन हमको क्या कर दो, ट्रांसफ़र कर दो। अब सोचो जी, एक कानून का इस्तेमाल करके दूसरे कानून का फ़ायदा उठाया ना इसने, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। ऐसा करोगे तो भी क्या है, गलत माना जाएगा जी। ओके, अगर आप कोई फ्रॉडेंट काम करते हो, कोई फ्रॉड वाला काम करते हो, ए बी सी एंटर हुए एग्रीमेंट में और बोले कि बोगस प्लॉट, यानी कि जो प्लॉट है ही नहीं उसको दिल्ली में बेचा जाएगा, तो ये वॉइड भी है और अनलॉफुल भी है। तीन, तो भैया कब कब आपका ऑब्जेक्ट या फिर आपका कंसिडरेशन अनलॉफुल होता है वही बताए हैं। जब कानून में मना किया गया हो, जब भैया कोई और कानून टूट रहा हो, जब फ्रॉडेंट हो वो, जब it involve injury to person और प्रॉपर्टी, जब जब किसी को इंजरी हो सकती है या फिर किसी की प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंच सकता है। A promise to pay 500 to B, If B beat C, अब बी पी सी को पीटेगा तो नुकसान किसको होगा, सी को होगा ना। इसमें इंजरी किसको हुई है, सी को हुई है, तो ये अनलॉफुल है एंड ये वॉइड माना जाएगा। यानी कि किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में किसी को इंजरी होती है या फिर किसी की प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचता है तो वो अनलॉफुल होता है, ठीक है जी। देखो यहाँ बताया गया है एक दो तीन चार। एंड दोस्तों इफ द कोर्ट गार्ड, अगर कोर्ट को लगता है कि आपने जो काम किया वो इमोरल यानी कि अनैतिक काम है और अपोज टू पब्लिक पॉलिसी यानी कि हमारे समाज के खिलाफ काम आपने किया है। कभी कभी देखते होगे कि कुछ लोगों को सज़ा हो जाती है, वो लोग कुछ ऐसे शब्द का इस्तेमाल करते हैं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे तो उनको सज़ा हो जाती है। तो भैया ये सिचुएशन में होता क्या है कि आपको वो कोर्ट उसको गैर कानूनी माँगता, मान, मानता है, ठीक है जी। एग्जाम्पल कुछ लोग मंदिर को तोड़ देते हैं, ठीक है जी, तो मंदिर को तोड़ना क्या गलत काम है, ठीक है जी। तो ऐसा कोई एक्ट करोगे जो कि समाज के खिलाफ होता है तो उसमें आपको आपका ऑब्जेक्ट क्या है, गलत है यहाँ पे, ठीक है। अब दोस्तों इफेक्ट ऑफ इलीगैलिटी, अगर आपने कितना गलत हो, यानी कि अगर आप गलत भी हो तो कितना गलत हो, एंड इलीगल एग्रीमेंट जो भी अगर आपने कोई गैर कानूनी काम किया तो वो क्या होगा, वॉइड होगा, and it is not enforceable, यानी कोर्ट सुनेगा ही नहीं आपकी, आपको सजा होगी सीधे। Collateral transaction to illegal transaction are also void, यानी कि not only illegal agreement is void but also collateral transaction, मतलब ए ने बोरो किया 200 फ्रॉम बी, दो सौ, दो हज़ार उधारी या बी से, टू बाय अ रिवॉल्वर, यानी कि बंदूक खरीदने के लिए जिससे वो गोली मार सके सी को, यानी कि ए ने बोरो किया उधारी या दो हज़ार रुपये बी से जिससे वो सी को गोली मार सके। Since object of transaction is illegal, यानी कि ऑब्जेक्ट तो इलीगल है but B can not recover his two thousand, क्योंकि बी अपना पैसा वसूल नहीं पाएगा। If he has given loan, अगर उसको पता होगा कि उसने लोन दिया है बंदूक खरीदने के लिए, अगर उसको नहीं पता था तब तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर पता है तो वो लोन का पैसा वसूल नहीं पाएगा जी। तो यानी कि अगर कोई कोलैटरल ट्रांजेक्शन होता है तो वो भी क्या होता है, वॉइड होता है। Law does not help any party, जो कानून है किसी की मदद नहीं करेगा। अगर आपने कोई भी गैर कानूनी काम किया है तो आपकी मदद नहीं की जाएगी, ठीक है जी। इनडायरेक्टली डिफेंडेंट इज हेल्प्ड, यानी कि defendant, defendant is a person against whom the suit is filed, जिसके खिलाफ केस किया गया है उसी को मदद मिल जाएगी, ठीक है जी, okay. In case of fraud, अगर फ्रॉड किया गया है, धमका के कोई काम किया गया है, मनी प्रॉपर्टी किसी को मतलब कि ट्रांसफर की गई या फिर रिकवर की गई है, तो, तो वेयर, तो ये क्या है, इलीगल है भैया, धमका के किसी की प्रॉपर्टी हड़प हो क्या, तो ये सब गैर कानूनी है। कभी कभी कुछ एग्रीमेंट ऐसा होता है, उस एग्रीमेंट का आधा हिस्सा होता है लीगल और आधा होता है गैर कानूनी, ठीक है जी। तो जितना हिस्सा होता है लीगल वो तो सही है, जितना होता है इलीगल वो होता है वॉइड, ठीक है जी। ए, अब इसको पढ़ सकते हो यहाँ पे, ए प्रॉमिस किया to manage B's factory where genuine and bogus motor parts are manufacture, जहाँ पे जेन्युइन सामान भी बनता है और बोगस यानी कि खराब क्वालिटी का सामान भी बनता है। B agree to pay manager salary of one thousand per month, B ने बोला कि हम आपको एक हज़ार पर मंथ देंगे। The agreement is void party, it is legal and illegal, क्योंकि the legal part can not be separated as a salary is both for party, यानी कि जो इसको पैसा मिल रहा है ये यहाँ पे जेन्युइन काम भी कर रहा है और बोगस काम भी कर रहा है, ठीक है जी। अब हम ये नहीं बता पाएंगे कि कौन सा जेन्युइन कौन सा बोगस, तो यहाँ पे पूरा का पूरा कॉन्ट्रैक्ट क्या होगा, वॉइड होगा, ठीक है जी। अब reciprocal promise and illegal and illegal, दोस्तों मतलब कि आपने वादा किया फिर सामने वाले ने एक और वादा कर दिया। A and B agree that's A sell sell a house to B, A and B ने एग्री किया कि ए जो अपना घर बेचेगा बी को दस हज़ार का, ठीक है जी। But that if B uses it as a gambling house he shall pay a fifty thousand for it. But यहाँ वो यह कि अगर वो बी उसको इस्तेमाल करेगा गैम्बलिंग के लिए, सट्टेबाजी के लिए, तो उसको पचास हज़ार एक्स्ट्रा देना होगा। तो पहला जो प्रॉमिस किया गया वो तो ठीक है भैया कि दस हज़ार घर को यूज़ करने के दिया जाएगा, बट जो दूसरा प्रॉमिस किया गया है वो गैम्बलिंग के लिए, वो क्या है, वॉइड है, गैर कानूनी है भैया। गैम्बलिंग हमारे देश में क्या है, गैर कानूनी है। तो ये यानी कि आप वादे के ऊपर वादा करते हो तो एक वादा हो सकता है सही, एक वादा हो सकता है गलत। अल्टरनेटिव प्रॉमिस इलीगल, लीगल नहीं legal. A agree to deliver rice smuggled अफीम टू बी। ए ने बोला कि वो राइस भी करेगा और अफीम भी, जो स्मगल्ड अफीम यानी कि अफीम जो कि स्मगल किया गया उसको भी डिलीवर करेगा। B for one thousand. This is a valid contract to deliver rice, यानी चावल देना तो दिक्कत नहीं है। And void agreement to deliver अफीम, अफीम जो डिलीवर किया गया वो क्या है भैया, गैर कानूनी है। तो हो सकता है कि कभी-कभी कुछ कॉन्ट्रैक्ट ऐसे होते हैं जिसमें कुछ काम लीगल है, कुछ काम गैर कानूनी होता है। तो भैया आपको समझ में आ गया कि कब कब आपके जो काम होते हैं वो आपके गैर कानूनी होते हैं। तो व्हेन कंसिडरेशन और ऑब्जेक्ट इज अनलॉफुल, ये आप हेडिंग्स याद कर लोगे भैया, और कितना वो गैर कानूनी है यहाँ पे आपको बताया गया है, ये हेडिंग्स देख लोगे बस हेडिंग्स। अब दोस्तों कुछ एग्रीमेंट्स बताए गए हैं जो अपोज टू पब्लिक पॉलिसी, इसका मतलब कुछ कुछ काम ऐसे होते हैं जो का, कानून के नज़र में या फिर कोर्ट के नज़र में गैर कानूनी ही होते हैं। एंड एग्रीमेंट इज अनलॉफुल, वो अनलॉफुल होता है if court regarded is oppose to public policy. अगर कोर्ट ने कह दिया हमारे देश की कि भैया ये क्या है, हमारे समाज के खिलाफ काम नहीं किया आपने। What is public policy? Public policy का मतलब होता है वो पॉलिसी जो सरकार बनाती है आम जनता के भलाई के लिए, ठीक है जी। Every government try to maximise the welfare of citizen, वो चाहती है कि देश के सिटीजन्स अच्छे से रहें, ठीक है। Therefore it makes a policy to discourage, वो ऐसी पॉलिसी बनाती है कि कोई भी ऐसा काम ना करे जो देश के लोगों के सोसाइटी के हित के खिलाफ काम हो, ठीक है। जैसे मान लो ट्रेडिंग विद एनिमी, आप दुश्मन के साथ में ट्रेडिंग कर रहे हैं, सपोज पाकिस्तान से वॉर हो गया, जब भी किसी कंट्री का किसी कंट्री से वॉर होता है तो सामने वाली कंट्री हमारी एनिमी बन जाती है, और अगर आप उसको सामान बेच रहे हो तो आप अपोज टू पब्लिक पॉलिसी यानी कि समाज के खिलाफ काम कर रहे हो, ठीक है जी। सेलिंग ऑफ पब्लिक ऑफिस, सरकारी ऑफिस को बेच दिया। Agreement restraining people from carrying on lawful trade, कोई ट्रेड यानी कि कोई काम करने को मना किया गया है, सरकार ने कहा कि अफीम बेचना मना है, आप अफीम बेच रहे हो, तो ये क्या है, अपोज टू पब्लिक पॉलिसी, जिससे सोसाइटी को ही नुकसान पहुंचेगा। सपोज कल को अगर सिगरेट बैन हो जाए और सिगरेट आप बेच रहे हो तो आप अपोज टू पब्लिक पॉलिसी का काम कर रहे हो, ठीक है जी। तो और वो जो भी काम होता है वो वॉइड होता है, क्या होता है जी, वॉइड होता है। और लोग इसको क्रिटिसाइज करते हैं। The concept of public policy has invited a lot of criticism, ठीक है जी। अब देखो यहाँ पे नाम बताया गया कितने सारे टाइप्स के कॉन्ट्रैक्ट होते हैं जो अपोज टू पब्लिक पॉलिसी होते हैं।
अगर आप कोई भी एग्रीमेंट करते हो एनिमी के साथ में, अगर आप कोई भी एग्रीमेंट करते हो, एग्रीमेंट स्टिफिंग प्रोसिक्यूशंस, ठीक है जी, यहाँ पर ध्यान दो, ठीक है जी दोस्तों, मैं आपको पढ़ के बताता हूँ और बस आपको हेडिंग याद करनी है। पहला है agreement for trading with enemy, यानी कि अगर आप किसी भी एनिमी के साथ में कोई ट्रेड करते हो तो वो कॉन्ट्रैक्ट क्या आपका भैया वॉइड होगा, ठीक है। Agreement interfering with administration of justice, यानी कि आप ऐसा कोई एग्रीमेंट करते हो जहाँ पे आप इंटरफेयर करने वाले हो एडमिनिस्ट्रेशन या फिर जस्टिस के अंदर। No one is allowed to interfere with administration of justice, यानी कि हमारे समाज के जो क्या बोलते हैं कोर्ट है उसके अंदर हम कुछ भी छेड़छाड़ नहीं कर सकते। एग्रीमेंट स्टिफिंग प्रोसिक्यूशन, यानी कि क्या हो गया बात समझो, A promise to drop prosecution which he has instituted against B for robbery, यानी ए बोल रहा है कि मैंने आपके खिलाफ जो केस किया हुआ है चोरी का वो मैं ड्रॉप करूंगा, हटा दूंगा, ठीक है जी। And B promises to restore the stolen property, the agreement is unlawful. अब देखो जी, ए बोल रहा है कि बी के खिलाफ जो केस किया है वो हटा देगा, लेकिन अगर बी सामान वापस दे देगा तब, तो ये कॉन्ट्रैक्ट क्या है, अनलॉफुल है, ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट आप नहीं कर सकते। यानी कि कानून में जब केस चल रहा है तो आप जबरदस्ती क्यों उसमें घुस रहे हो, ठीक है। Maintenance and champerty, this two term are use in English law, ये दोनों टर्म अंग्रेजी में इस्तेमाल किया गया है। मेंटेनेंस इंप्लाइज असिस्टिंग और financing of suit by third party, यहाँ पे कोई तीसरा पार्टी आपको मदद कर रहा है केस को लड़ने के लिए, हैविंग नो, उसका कोई इंटरेस्ट नहीं है, उसका कोई भी इंटरेस्ट नहीं है फॉर इट्स प्रोसिक्यूशन या फिर डिफेंस, कोई भी उसका मतलब नहीं है। तो दोस्तों अब मान लो कोई आया आपको मदद, अब देखो जी, an agreement to transfer three fourth share if property if recovered, यानी कि देखो जी, यानी कि आपकी प्रॉपर्टी है, केस चल रहा है, आपको कोई पैसा दे रहा है कि आप केस लड़ो अच्छे से, लेकिन जब प्रॉपर्टी जीतोगे आप, वो प्रॉपर्टी का वन थर्ड या फिर कुछ हिस्सा आपको ट्रांसफर करना पड़ेगा, उसको भी देना पड़ेगा जिसने आपकी मदद की है। तो ऐसा कोई भी कॉन्ट्रैक्ट करते हो तो वो क्या है, वॉइड है। Agreement with interference with administration of justice, आप कोर्ट के अंदर किसी भी टाइप का इंटरफेरेंस करते हो तो वो कॉन्ट्रैक्ट क्या है, वॉइड है। Agreement to vary period of limitation and agreement to defeat the object of any law, यानी कि कभी-कभी कानून के जो ऑब्जेक्ट होते हैं उसको हराने के लिए हमें कोई एग्रीमेंट कर देते हैं, वो अनलॉफुल होता है। मैं आपको समझाता हूँ अभी। Hence agreement to vary the period of limitation will void as it would defeat the object of law of limitation. According to law of limitation, an action for the breach of contract must be brought within 3 years from the date of its breach. यानी कि अगर आपने कोई कॉन्ट्रैक्ट किया है जिसमें टाइम फिक्स था कि भैया 3 साल, तो भैया 2 साल, 1 साल, तो कॉन्ट्रैक्ट खत्म होने के अंदर ही आपको चीज़ें करनी होती हैं, बट आपको ज़्यादा समय दिया जाता है कि आप बाद में भी आके वो काम कर सकते हो। तो thus agreement to make this period longer shorter than 3 year will be void, यानी कि 3 साल कोई काम बोला गया, वो काम करना आप भूल जाते हो तो भी आपको 3 साल का समय दिया जाता है जहाँ पे आप कॉन्ट्रैक्ट अच्छे से कर सकते हो, ठीक है जी। तो बट दोस्तों उससे ज़्यादा समय आपको नहीं दिया जाएगा, ठीक है जी। वो अगर ज़्यादा करो तो वो क्या माना जाएगा, वॉइड माना जाएगा। ट्रैफिक इन पब्लिक ऑफिस, यानी कि पब्लिक का कोई ऑफिस है, सरकारी डिपार्टमेंट है, वहाँ पे आप ट्रैफिक लगा दीजिए, जबरदस्ती घुस के खड़े हो, वेट कर रहे हो, ठीक है जी। तो अब दोस्तों it implies transfer of public officers for some consideration और inducing public officer to act for consideration in cash और काइंड, यानी कि सरकारी ऑफिसर को पैसा दे रहे हो, ठीक है जी, उससे कोई पैसा दे के काम करवा रहे हो, तो ये सब करप्शन में आता है, ठीक है जी। और ये क्या है दोस्तों, गलत है, ठीक है जी। ये हो गया आपका, तो आपका चौथा भी हो गया। फिर agreement creating interest oppose to duty, किसी को उसके ड्यूटी करने से रोक रहे हो, ठीक है जी। एग्रीमेंट रिस्ट्रेनिंग, किसी की पर्सनल फ्रीडम छीन रहे हो, ठीक है जी। मानो कि कोई इंसान क्या बोलते हैं रोड पे चल जाए, तुम क्या नहीं तुम रोड पे नहीं जा सकते हो, तो तुमने क्या किया, उसकी पर्सनल फ्रीडम छीन ली, तो ऐसा करोगे तो उसके खिलाफ आपके खिलाफ केस हो सकता है। Agreement interfering with parental rights and duty, मानो एक फादर है वो अपने बच्चे को बड़ा कर रहा है या फिर वो अपने बच्चे के साथ में है, आप उसके पेरेंटल राइट्स में इंटरफेयर करते हो, तो ये भी क्या है, वॉइड है। और ये अपोज टू पब्लिक पॉलिसी, आप किसी को नहीं बता सकते कि ये आप वो कैसे रखेगा। Agreement interfering with marital status, की शादीशुदा कोई अगर जो है तो उसके बीच में आप कोई जाके डिसीजन या नहीं सकते हो, वो उनका पर्सनल मैटर होता है, ठीक है जी। क्योंकि शादी is a type of contract between the male and female, या फिर दोनों कपल के बीच में एक टाइप का कॉन्ट्रैक्ट होता है, तो उनके बीच की बात वो लोग खुद सॉल्व कर लेंगे। एग्रीमेंट ऑफ, अगर आप जाते हो तो वो क्या है, गलत है, ठीक है जी। एग्रीमेंट ऑफ मैरिज ब्रोकरेज और ब्रोकेज, यानी कि ब्रोकेज, इसको भी पढ़ो, जो मैरिज का ब्रोकेज दोस्तों होता है। Everyone has a liberty to marry according to his choice, तब this free choice should not be disturb by monetary consideration, यानी कि किसी को पैसा दे के आप क्या बोलते कहोगे शादी हमसे कर लो, ऐसा कुछ भी नहीं करो, करोगे तो गैर कानूनी माना जाएगा, ठीक है जी, ओके। अब दोस्तों ये देखो बहुत अच्छा चीज़ बताया गया है, ये आप सुनोगे बाबा आपको अच्छा लगेगा कि everyone has a liberty to marry according to his choice, सबको भैया अधिकार है कि अपने हिसाब से शादी कर सकता है। This free choice should not be disturb by monetary consideration और engaging paid broker to procure matches, यानी कि आप किसी को पैसा देके अपने खिलाफ मैच करवाने के किसी को ढूंढ नहीं सकते हो। Engage a panda from Haridwar to pay him five hundred if the panda procure him a beautiful wife it is a void, यानी कि आप किसी को बोलो कि हमारी अच्छी सी वाइफ ढूंढ के ये कि आ जाओ, या फिर हमारी अच्छा सा हस्बैंड ढूंढ के ये कि आ जाओ, उसको पैसा दे रहे हो, तो वो सब कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, वॉइड होता है। तो ये चैप्टर आपका दोस्तों खत्म हो गया। होप कि आपको समझ में आ गया होगा लीगैलिटी ऑफ ऑब्जेक्ट की क्या क्या कॉन्ट्रैक्ट में लीगल होता है, क्या क्या लीगल नहीं होता है, और कब कब आप ऐसे कौन कौन से कॉन्ट्रैक्ट हैं जो कि अपोज टू पब्लिक पॉलिसी होते हैं। ठीक है, मिलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में। Thank you so much.